अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब लोग? तो उम्मीद करती हूँ आप लोग होंगे बिल्कुल ठीक ठाक, अल्हम्दुलिल्लाह हम भी हैं बिल्कुल ठीक। Welcome back to my channel APNA ASHIYANA। तो जी बहुत ज़्यादा ही आज डर लग रहा है साग बनाते वक्त। तो मैंने साग को बॉईल कर लिया था। मैंने लिया था एक किलो बथुआ, आधा किलो पालक और आधा किलो सरसों। तो ये सब मैंने अच्छे से धो काट के छाँट के उसको बॉईल करने के लिए रखा था। बॉईल करने के लिए मैंने इसके अंदर नमक और हरी में साबुत लाल मिर्च और लहसुन और जीरे की चटनी बना के वो डाल दी थी और एक गिलास पानी डाला था। ज़्यादा नहीं डाला था क्योंकि साग जो है ऑलरेडी अपना पानी भी रिड्यूस करता है। तो बस यहाँ पर अच्छे तरीके से छः सात विसल के बाद जो है साग जो है वो गल चुका था ऑलमोस्ट। बस अब मैं इसके अंदर रई जो होती है ना रई, उससे घोट रही हूँ साग को। आप चाहे ब्लेंडर से भी कर सकते हो, बट जो टेस्ट है इसका आता है ना धीरे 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 में, वो बहुत ही यमी और मज़ेदार सा साग बन जाता है। तो मटर जो है ना वो मैंने ऑलरेडी बॉईल कर लिए हैं, वहाँ पर बॉईल हो रहे हैं और यहाँ पर मेहनत लग रही है साग को घोटने में। अच्छा, साग जितना बारीक कटा हुआ होता है ना उतना बढ़िया तरीके से अच्छे से घुट जाता है। तो मैं, बहुत से लोग जो है वो दराती से काटते हैं, बट मैं जो हूँ हमेशा छुरी से ही अपना चाकू होता है उसी से साग काटती हूँ और काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में भी काट लेती हूँ और बात काफ़ी बारीक तरीके से। तो बस यहाँ पर अच्छे से घोटने के बाद <laughs> मैं आप लोगों के साथ आज एक और चीज़ शेयर करूँगी कि भाई पंद्रह दिसंबर को एक भाभी जी हैं, पता नहीं वो मेरी सब्सक्राइबर ही हैं, उनकी ननद का हैप्पी वाला बर्थडे है। तो डियर मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि आपको पंद्रह तारीख को मैं बर्थडे विश करूं, लेकिन आपने अपना नाम ना अपनी ननद का नाम मेंशन करा, तो प्लीज़ मेंशन कर दीजिएगा ताकि मुझे आसानी रहे। अच्छा जी, तो यहाँ पर मैंने आपको मटर दिखा दी थी। मटर जो है ना मैंने दो कटोरी लिया है और काफ़ी अच्छा था क्योंकि ज़्यादा मटर भी ठीक नहीं रहती और कम मटर भी ठीक नहीं रहती। तो मैंने मटर को बॉईल करा है नमक डाल के। कोई भी चीज़ हम बॉईल करते हैं तो ऑब्वियस सी बात है उसके अंदर नमक तो कंपलसरी ही कंपलसरी हो जाता है। तो यहाँ पर अच्छी खासी हमारी मेहनत हो जाती है हाथ से घोट घोट के घोट घोट के साग को हम बहुत ही बढ़िया तरीके से इसको कर लेंगे। उसके बाद हम नेक्स्ट प्रोसेस पे चलेंगे। अच्छा, हमारे यहाँ तो साग के अंदर जो है ना हींग और लहसुन का बघार लगता है, बट हस्बैंड को जो है ना जीरे का तड़का पसंद है, तो मैं इसमें आज जीरे का ही तड़का लगाऊंगी। अब मैंने इसको घोट लिया था काफ़ी अच्छे तरीके से। अब बारी आ जाती है गैस को गंदा करने की, <laughs> यानी कि गैस पे भी इसकी अच्छे तरीके से घुटाई होगी। और मैं यहाँ पर मक्के के आटे से आलन लगा लगा रही हूँ। इसके अंदर गेहूँ के आटे का भी आलन अच्छा लगता है, मक्के का तो खैर औसम मौसम होता है। और बेसन का भी लगा सकते हो आप, बेसन को तवे पे थोड़ा सा रोस्ट करके आप उसका भी आलन लगा सकते हो, बट मेरा प्रेफरेंस यही रहेगा कि आप मक्के के आटे का ही आलन लगाओ तो आपका जो साग है ना वो और भी ज़्यादा बढ़िया और यम्मी सा बन जाता है। तो यहाँ पर मैंने इसको और भी घी जो भी अपना पानी है ना वो सारा और रिड्यूस कर देगा, थिक हो जाएगा। यहाँ पर मैं आपको दिखा रही थी, मैंने दो चम्मच मक्के का आटा लेके उसको पानी में घोल के और मैं इस तरीके से साग के अंदर मिला दूँगी। अच्छा आप चाहो तो सूखा आटा भी डाल सकते हो, बट सूखे में जो होता है ना वो लम्स बनने का डर रहता है। अगर पानी में घोल के अगर आप इस तरीके से मिलाते हो तो आपके जो आटे के, मक्के के आटे के लम्स नहीं बनेंगे। और ये बाइंडिंग के लिए होता है, आलन जो लगता है वो बाइंड करने के लिए ही लगाया जाता है। बोलते बोलते सांस भी उखड़ गया मेरा। तो बस यहाँ पर मैं उसको पतला कर रही हूँ ताकि जो लम्स है ना, सारे लम्स मिटाने की कोशिश कर रही हूँ। और जब अच्छा सा एक मतलब थोड़ा पतला सा पेस्ट सा पेस्ट तो नहीं बनेगा, थोड़ा सा पतला सा ही रहेगा घोल टाइप में, और फिर आप उसका आलन लगा दीजिएगा तो साग आपका जो है ना वो बहुत ही यमी बनेगा। लास्ट में लगाइएगा हींग का और जीरे का तड़का। वैसे हमारी तरफ तो मैं तो लहसुन का लगता है, लेकिन मैंने लहसुन जो है ना काफ़ी सारी क्वांटिटी में जो चटनी बनाई थी उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी के अंदर डाल दिया था, क्योंकि साग का मतलब ही होता है जब तक उसके अंदर लहसुन का फ्लेवर ना आए ना तो मुझे ऐसा लगता है साग वेस्टेड है। लेकिन यहाँ पर इतना ज़लील हो चुके थे हम अपने हस्बैंड से, तो इसलिए हमें लहसुन हमने अवॉइड करा बघार में और मैंने जीरा ही लगा दिया। अच्छा, बासी साग जो होता है ना वो और भी अच्छा लगता है फ्राई कर कर के खाने में। मैंने इतनी सारी क्वांटिटी में बनाया था, बट यकीन जानिए ज़्यादा बचा ही नहीं था। और वॉइस ओवर कर रही हूँ खाना खाने के बाद, तो काफ़ी क्वांटिटी थी, तो मैं यहाँ पर बड़ी खुश हो रही थी कि साग बहुत यम्मी सा बन गया है। और यहाँ पर जो होता है ना चटका लगने का टाइम हो जाता है, मतलब कि जब वो आप आलन लगाते हो ना तो उसमें से ना फुट के मतलब साग इतना ज़्यादा बॉयल होता है तो वो आपके हाथ पे हाथ पे आ जाएगा, फेस पे आ जाएगा, तो बहुत डर सा लगता है। तो यहाँ पर बस अब मैंने अच्छी खासी क्वांटिटी में घी ले लिया था, घी और तेल दोनों को ही मैंने मिक्स करके ले लिया है। इसके अंदर आप चाहो तो साबुत लाल मिर्च और उसका तड़का लगा सकते हो। यहाँ पर मैंने मटर डाल के भी थोड़ा सा इसको पका लिया है ताकि साग और मटर अच्छे से कंबाइंड हो जाए, पक सके। तो यहाँ पर घी और जो तेल है वो अच्छे से गर्म हो गया है। इसके अंदर मैंने हींग ऐड करूँगी और जीरा। और यहाँ पर देखिए हमारा यमी यमी सा साग जो है ना बन के तैयार हो गया है। बहुत अच्छा बना था। आप इसी मेथड से बनाओगे तो आपका साग जो है ना बहुत औसम बनेगा। अच्छा जी, अब बारी आ जाती है मक्के की रोटियों की। तो मक्के की रोटियां तो आपने बहुत खाई होंगी, बट आज मैं जो बनाने जा रही हूँ वो है मक्के के आटे की पूरियाँ। गाइस, ये सबसे अलग ही लेवल की जो डिश होगी ना, ज़रूर ट्राई करिएगा। मैंने शायद पिछले साल भी बनाई थी। तो यहाँ पर मैंने वार्म पानी लिया है, नीम गर्म पानी, और यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ नमक। नमक ज़रूर डालिएगा क्योंकि मक्के का आटा जो होता है वो मीठा होता है, तो इसके अंदर नमक ऐड करने से बैलेंस हो जाता है। तो यहाँ पर मैंने गर्म सा पानी ले लिया, गुनगुना सा, और अब मैं सारा आटा जो है ना वो गूंद लूँगी। ये आटा जो है थोड़ा थोड़ा मतलब <laughs> गूंद के रख दिया जाता है, इसमें मेहनत बहुत है, हाँ, आपके हाथों की ना बैंड बजने वाली होती है। तो बस मैं सारा इकट्ठा कर रही हूँ गर्म पानी से, बार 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 थोड़ा थोड़ा लेके, और एकदम से नहीं डाल सकते क्योंकि फिर वो घोल बन जाएगा, तो हमें सारा जो है ना मिक्स कर करके रखना पड़ेगा।
उसके बाद हम अपने हथेलियों से जब हम रोटी बनाने चलेंगे या फिर पूरियाँ बनाएँगे तो वो हथेलियों से ही बनाएँगे क्योंकि इसमें चकला बेलन का यूज़ नहीं होता है। आप चाहो तो वो दूसरा भी तरीका होता है कि बटर पेपर रख के चकले के ऊपर या फिर कोई भी पॉलीथिन रख के और आप उससे भी रोटी बढ़ा सकते हो। ऐसे दोनों तरीके से कर सकते हो, बट जो पूरियाँ होती है ना वो तो आप हाथ से ही बना सकते हो क्योंकि इसमें ज़्यादा बड़ी बड़ी पूरियाँ बनती नहीं हैं। तो मैंने आटा जो है ना गीला करके एक जगह समेट दिया। अभी मैं थोड़ी सी क्वांटिटी में लेके थोड़ा पोर्शन लेके अपने हथेलियों से मैं आपको दिखा रही हूँ। इस इस तरीके से मलना है ताकि ये चिकना हो जाए। जितना ही इसको आप मलोगे, जितना ही चिकना होगा, उतनी ही आपकी रोटियाँ जो है ना वो टूटेंगी नहीं और आपकी पूरियाँ जो हैं वो भी नहीं टूटेंगी और बहुत ही यमी सी बनेंगी। तो आसिफ जी के लिए तो मैंने बनाई थी बस रोटियाँ, क्योंकि उन्हें रोटी खानी थी तो मैंने उनके लिए रोटी बना दी थी, बाकी मैंने बनाई थी पूरियाँ। और इस पूरियों का ना जवाब ही नहीं है, ये अलग लेवल की पूरियाँ होती हैं। वही मक्के के आटे की रोटी से ज़्यादा मैं प्रेफर करती हूँ पूरियाँ। और मक्के की मतलब जो sarson ka sag और makki Ki roti होती है ना तो इसमें पता है सबसे मेन चीज़ क्या होती है? वो होता है आपका शुद्ध देसी घी, क्योंकि इसका मज़ा ही देसी घी के साथ आता है। भले ही मैंने कितनी भी क्वांटिटी में तड़का लगा दिया बट जब साग के ऊपर से घी डाल के खाते हैं ना, वो और भी यमी होता है। तो बस मैंने एक अच्छा सा पोर्शन ले लिया। मैं आपको बता रही हूँ कि मेरा आटा इतना चिकना हो चुका है और बस ऐसे ही इसको हथेलियों से ही बढ़ाते हैं। बस ऐसे थोड़ा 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 करके ना दोनों हाथों से। वैसे तो भाई मैं आप लोगों को क्या बताऊँ, आप लोग खुद इतने ज़्यादा मतलब अपने हाउस वाइफ जो होती है ना वो बिल्कुल परफेक्ट होती हैं, सब अपने अपने घरों में मास्टर शेफ़ बनी होती हैं। हालांकि मेरे घर में तो दो दो मास्टर शेफ़ हैं। हुदा ने कहा था कि अभी आप भाई जी हैं तो सही आपको क्या टेंशन है। तो बस यहाँ पर ये देख सकते हो रोटी जो है मैंने बस ज़्यादा नहीं बढ़ाई थी, थोड़ी ही बढ़ाई थी और ये थोड़ी मोटी ही अच्छी लगती है। जो चकला बेलन से ना काफ़ी पतली हो जाती है तो वो अच्छी नहीं लगती है। तो बस यहाँ पर मैं दोबारा इसको रोटी को बिगाड़ दिया है ताकि मैं अब दूसरे आटे को सॉफ्ट करूँगी थोड़ा सा पानी ऐड करके। तो यहाँ पर यहाँ पर पूरियाँ जो है ना वो मैंने ऑलरेडी डाल दी थी, फिर मुझे लगा मैं आप लोगों को भी दिखा देती हूँ। कोई रॉकेट साइंस वाली बात नहीं है, बहुत ईजीली ये पूरियाँ बन जाती हैं और मोस्ट सारी पूरियाँ फूली फूली सी बनती है और इनका जो टेस्ट होता है ना वो गर्मा गर्म में ही आता है, बस कढ़ाई से निकालो और गप से खा जाओ। तो बस मैं यहाँ पर आज पापा जी के लिए भी खाना निकालूँगी। ये देख सकते हो आप मेरी पूरी जो है ना कितनी अच्छे से फूल के हो चुकी है रेडी। और यहाँ पर कुछ नहीं करना, मैंने थोड़ा सा आटा लिया उसको गोल गोल कर कर और बस थोड़ा, ये ज़्यादा बड़ी बड़ी नहीं होती, बस इस तरीके से इसको बढ़ाना है हथेलियों से ही, ये हथेलियों से ज़्यादा बाहर नहीं जाती है। और मुझे इस आटे की सबसे अच्छी बात क्या लगती है, ये कहीं से भी टूट जाए इसको फिर से जोड़ सकते हो आप। गेहूं के आटे में जो है ना वो पूरा बिगाड़ना पड़ता है, इसको कहीं से भी टूटा है कहीं से भी कुछ है, बट ईज़िली जुड़ के वो बहुत यम्मी सा <laughs> बन जाता है। तो मैंने जब ऑफिस के लिए पैक करी थी तो सबने यही बोला था कि हमने रोटियां तो बहुत खाई हैं बट ये फ़र्स्ट टाइम है जो हम साग के साथ इस तरीके की पूरी खा रहे हैं। हस्बैंड ने तो कोई तारीफ़ नहीं करनी होती है, ज़्यादा कुछ नहीं, बस हाँ ऑफिस से फ़ोन आया था कि भाभी आपने जो ये पूरियाँ बनाई हैं ना इसकी रेसिपी ज़रूर दीजिएगा, बहुत ही यमी थी, मज़ा आ गया। अच्छा मेरे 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 हस्बैंड को ना ये करना चाहिए कि जब भी उनका मतलब किसी भी ऑफिस में वो जाते हैं ना तो उनका लंच बॉक्स सबसे ज़्यादा हाईलाइट होता है कि खाने में क्या लेकर आए हो।
बट हमारी कौन सी कदर किसी ने करनी है, हमारे को तो ऐसे ही रखना है सबने। कोई बात नहीं। तो और हाँ, मेरी जो सब्सक्राइबर हैं तानिया आदिल जी और एक और सब्सक्राइबर थी जिन्होंने मुझे इंस्टाग्राम पे किया था कि आप ही हम जो है ना वी थ्री एस मॉल गए थे और भाई जी हमें नहीं दिखे, आप शॉप नंबर बता दो ये वो। तो डियर अब वो वी थ्री एस मॉल में नहीं है, I am so sorry, आप लोग प्लीज़ वहाँ मत जाइएगा, घूमने के पर्पज़ से जा सकते हो, but Asif ji V three S mall में नहीं है। आसिफ जी जो है ना अब वो नोएडा की तरफ में आ गए हैं। उनकी जो जॉब है ना इस तरीके से चलती रहती है, कभी किधर कभी किधर, वो परमानेंट कहीं नहीं होते हैं। जहाँ उन्हें अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलती है आसिफ जी वो क्रैप कर लेते हैं और वो वहाँ से स्विच कर देते हैं अपनी जॉब। तो उन्होंने वी थ्री एस मॉल से स्विच करके नोएडा आ गए हैं। तो यहाँ पर हमारी थाली सज के तैयार है। ये मेरे पापा की प्लेट मैंने लगाई है। तो यहाँ पर है मक्के की पूरियाँ, साग, देसी घी डाल के, प्याज और हरी मिर्च और गुड़। तो पापा जी की हो गई थी बल्ले बल्ले। आई होप आपको आज का जो वीडियो है ना मेरा पसंद आया होगा। तो पसंद आया तो प्लीज़ ढेर सारा वाला लाइक करिएगा, अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा और ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करिएगा। जो भी ट्राई करता है प्लीज़ मुझे बताइएगा, मुझे दिल से खुशी होती है अगर आप लोग अपनी मेरी रेसिपी को अपने घर के रसोई में अपनाते हैं तो। तो यहाँ पर हस्बैंड खा रहे हैं खाना और कुछ नहीं बोलेंगे, बस हम्म हम्म बस ऐसे ही। जितनी मेरी बेइज्जती करी थी ना इन्होंने उसका कुछ वो नहीं करा, हट जाना। और यहाँ मेरी दो प्रिंसेस बैठ के खा रही हैं खाना और बस यही इनकी तारीफ़ थी कि हाँ अच्छा है, <laughs> इतना ही बहुत है। तो फिर बच्चे खुश हो जाते हैं, मम्मी पापा खुश हो जाते हैं, हमें और क्या चाहिए, मेहनत सफल हो जाती है। हालांकि मुझे बहुत थक गई थी मैं, हाथों की तो बैंड ही बज गई थी क्योंकि साग भी घोटा था। फिर कोई बात नहीं, सब खुश हो जाए तो क्या बात है। तो चलो जी फिर नेक्स्ट में मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, टाटा, बाय बाय।